नमस्कार, मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार के पहले सिस्मिक रिसर्च सेंटर के बारे में। यह रिसर्च सेंटर जो है भूकंप आने से 40 सेकंड पहले सारी गतिविधियों के बारे में जानकारी दे देगा। अगर हम बिहार के भौगोलिक स्थिति को देखें तो यह गंगा के मैदानी भाग में आता है। इसके ज़्यादातर हिस्से के बारे में यही कहा जाता है कि एक समय था जब इन इलाकों में गन्ना और मकई की खेती खूब होती थी, लेकिन समय के साथ इसमें बड़ा बदलाव हुआ और यह अब चावल और गेहूं तक सीमित हो गया है। इस प्रदेश के ज़्यादातर हिस्से, जैसे कि हमने पहले ही कहा कि गंगा के मैदानी क्षेत्र में आते हैं, ऐसे में इस इलाके में भूकंप युक्त भी इलाका कहा जाता है। बता दें कि इस इलाके में भूकंप आने की संभावना बढ़ी रहती है। पिछले कुछ सालों से हमने देखा है कि बिहार में भूकंप का क्या प्रकोप रहा है। ऐसे में बिहार में भूकंप को देखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी चिंता जाहिर की है। बता दें कि पिछले कुछ सालों से जब भी प्रदेश में भूकंप आया था तो उसमें सीएम नीतीश कुमार खुद भूकंप प्रभावित इलाकों में जाकर जान माल की क्षति का जायजा लिया था और सड़कों पर उतरे थे। ऐसे में बिहार में भूकंप को ध्यान में रखते हुए सिस्मिक रिसर्च सेंटर का निर्माण किया गया है। यह भी कहा जा रहा है कि पिछले एक साल से इस सेंटर का निर्माण कार्य जारी है, जो कि पटना स्थित साइंस कॉलेज में बनकर पूरी तरह से तैयार है, लेकिन यह वर्तमान में चालू नहीं हो सका है। बता दें कि इस भवन के निर्माण में 3,44,60,000 रुपये की लागत से इस भवन को बनाया जा रहा है। बता दें कि इस रिसर्च सेंटर को भवन निर्माण विभाग ने बनवाया है, उसके तहत इसका जो है निर्माण कार्य किया जा रहा है। यह भवन भले ही बनकर तैयार हो गया है, लेकिन अभी भी इसमें ताला लगा हुआ है। बताया जा रहा है कि इस पूरे प्रोजेक्ट पर अभी और भी पैसे खर्च होने की बात कही जा रही है। बता दें कि इसके निर्माण को लेकर आपदा प्रबंधन प्राधिकार को इसकी पूरी जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन इसके बाद भी अभी तक आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से जो है पूरी तत्परता नहीं दिखाई जा रही है। बता दें कि इस रिसर्च सेंटर पर उपकरण लगाने के लिए वैज्ञानिकों की नियुक्ति की जानी है। नेटवर्क 18 में चल रही खबरों की अगर हम माने तो इस रिसर्च सेंटर पर अभी तक वैज्ञानिकों की नियुक्ति नहीं की गई है और ना ही अभी तक कोई उपकरण खरीदा गया है। इस रिसर्च सेंटर को लेकर सबसे खास बात यह है कि प्रदेश का पहला ऐसा सेंटर होगा जो कि भूकंप आने से पहले, यानी कि उसके 40 सेकंड पहले इसकी सारी जानकारी जो है वह दे देगा। इतना ही नहीं, इस रिसर्च सेंटर के बारे में यह भी बताया गया है कि इसको लेकर प्रदेश के 10 जिलों में इसके लिए जो है सब स्टेशन बनाया जाएगा। इन 10 जिलों का जो है सेंट्रलाइज रिकॉर्डिंग पटना स्थित रिसर्च सेंटर पर किया जाएगा। बिहार में भूकंप को लेकर बोलते हुए आईआईटी कानपुर के सिविल इंजीनियर विभाग के प्रोफेसर जावेद एन मलिक ने अपने एक शोध में बताया था कि दिल्ली और बिहार के बीच में 7.5 से 8.5 के बीच की तीव्रता वाला भूकंप कभी भी आ सकता है। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा था कि इन इलाकों में कोई बड़ा हलचल देखने को मिल सकता है। उन्होंने यह भी बताया था कि पिछले 500 सालों से गंगा के मैदानी इलाकों में कोई बहुत बड़ा भूकंप नहीं आया है, लेकिन ये सब आ जाएगा, इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। ऐसे में बिहार सरकार को इस ओर ध्यान देने की ज़रूरत है जिससे कि लोगों की जान बच सके। इसी भूकंप को ध्यान में रखते हुए एक तरह से कहने कि बिहार सरकार ने seismic research center patna में बनाने की बात कही थी, लेकिन यह पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ है। लेकिन जो बात कही जा रही है वो ये है कि अगर भूकंप आती है तो 40 सेकेंड पहले जो है यह सिस्मिक रिसर्च सेंटर बता देगा। लेकिन स्थिति ये है कि यह भले ही एक साल पहले इसका एक तरह से कहने कि ढांचा तैयार है, बिल्डिंग बना ली गई है, लेकिन ना तो वहाँ उपकरण है और ना ही वैज्ञानिकों की तैनाती की गई है। ऐसे में कैसे भूकंप की जांच हो पाएगी, भूकंप का जो है कैसे हम पहले ही पता लगा पाएंगे? ये एक जो है पूरी तरह से कहने की आपदा प्रबंधन विभाग के पास इसकी पूरी जिम्मेवारी है। अब देखना है कि आपदा प्रबंधन विभाग कितनी जल्दी इस पूरे मामले को निपटा पाता है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।